आज की इस वीडियो में हम जाने के राउटर के प्रकार राउटर के प्रकार निम लिखेता है पहला वायरलेस राउटर वायरलेस राउटर का इस्तमाल लेपटाप और स्मार्टफोन जैसी डिवाइसों को Wi-Fi connectivity पाने के लिए किया जाता है जिससे यूजर आसानी से इंटरनेट को एक्सेस कर सकता है जिन डेवाईसों में Wi-Fi की सुविद अपलब दोती है उन डेवाईसों में राउटर का उप्योग किया जा सकता है Wireless router में यूजर को इंटरनेट की सुविद अप्रादान करने के लिए किसी भी प्रकार की केविल का प्रियोग नहीं किया जाता Wireless router की range लगभग 150 से 300 फिट तक होती है यानि इतनी range में यूजर इंटरनेट को एक्सेस कर सकता है Security के मामले में Wireless router काफी अच्छे होते है राउटर में लोगइन करने के लिए यूजर आईडी और पासवर्ट का उप्योग किया जाता है जो एसे पूरी तरह सेक्योर कर देते है दूसरा Core router Core router एक प्रकार का router होता है जो एक नेटवर्क के अंदर डेटा को ट्रांस्मेट करता है परन्तु यह नेटवर्कों के बीच में डेटा को ट्रांस्मेट नहीं कर सकता इसका उप्योग सभी प्रकार के नेटवर्क उपकरनों को इंटरनेट से जोडने के लिए किया जाता है इसका इस्तमाल इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स के द्वारा किया जाता है इसके अलावा यह बहुती तेज और सक्तिसाली डेटा कम्निकेशन इंटरफेस प्रदान करता है तीसरा broadband router इसका इस्तेमाल मुख रूप से computer को high speed internet की सुभिधा प्रदान करने के लिए किया जाता है इसके अलावा इसका उप्योग voice over IP technology के लिए किया जाता है broadband router की सुभिधा इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर के द्वारा प्रदान की जाती है broadband router को broadband modem और digital subscriber line modem भी कहा जाता है चौथा ब्राउटर router bridge और router से मिल कर बना होता है या है bridge के जरी ये data को transfer करने की सुभिधा प्रदान करता है